Okay, in the first question we are given that how much force is needed to accelerate a trolley of mass 20 gram uh, through 1 meter per second square. तो हमको मास दे रखा है यहाँ पे 20 ग्राम, ठीक है। तो ये ग्राम है तो केजी बना लेते हैं, 20 इंटू टेन पे पावर माइनस थ्री, है ना, क्योंकि वन थाउजेंड को डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो हो गया आपको केजी में, ठीक है। एंड ACCELERATION दे रखा है 1 metre per second square, it means 1, ये ऐसे यूनिट में ही है। तो FORCE हो गया आपको मास इंटू ACCELERATION, ठीक है। तो 20 into ten power minus three into one, ये जीरो अगर इसको दे दीजिए आप एक तो ऐड हो जाएगा इसमें two into ten power minus two newton, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा। फिर चलते हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। ओके, तो क्वेश्चन इस पे दे रखा है अ FORCE ऑफ 100 न्यूटन, ठीक है। तो FORCE दे रखा है यहाँ पे 100 न्यूटन, ठीक है। हाँ, एक्ट ऑन मास 25 के जी एंड मास दे रखा है यहाँ पे 25 के जी एंड टाइम दे रखा है 5 सेकेंड काम किया इसमें, ठीक है। फिर पूछा है what velocity does it generate, इसका वेलोसिटी क्या होगा, ठीक है। तो वेलोसिटी के लिए हमको एक बात पता है यहाँ पे क्या है, पहले ACCELERATION निकाल लेते हैं। तो इक्वल हो गया यहाँ पे एफ बाई एम, तो एफ हो गया 100 अपन 25, मतलब 4 आ गया मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। आपको पता है कि वी इक्वल टू क्या तो यू प्लस एटी, यू के बारे में कुछ कहा नहीं, जीरो लेते हैं, जीरो प्लस ये हो गया आपको यहाँ 4, टी हो गया 5, ठीक है। इस तरीके से 5 सेकेंड है तो हो गया आपको 20 मीटर पर सेकेंड राइट द आंसर, ठीक है। तो ये आपका इसका जो वेलोसिटी होगा 20 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ये जनरेट करेगा वेलोसिटी, ठीक है। यहाँ पे फिर चलते हम लोग थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या है। A bullet leaves a rifle with the velocity of 100 metre per second, ठीक है। तो यहाँ पे जो दे रखा है velocity is that is 100 metre per second, ठीक है। अच्छा, ये इनिशियल वेलोसिटी है क्योंकि यहाँ पे स्टार्टिंग में हो रहा है, स्टार्टिंग में राइफल से निकला हुआ है, ठीक है। तो that is 100 metre per second and the rifle mass का जो है, राइफल का मास 2.5 के जी दे रखा है, ठीक है यहाँ पे। तो mass of the rifle is what K G, recoil with the velocity 1 metre per second. अच्छा, राइफल जो रिकॉल हो रहा है तो that is the recoil velocity of rifle is what रिकॉल वेलोसिटी ऑफ राइफल जो है दे रखा है यहाँ पे, that is 1 metre पर सेकेंड, ठीक है। तो find the mass of the bullet. तो ये बात आपको पता होगा कि इससे पहले हम एक फॉर्मूला डिस्कस किए थे क्या, कि M one V one equal to M two V two, क्योंकि स्टार्टिंग में दोनों इनिशियली रेस्ट पे था, ठीक है। तो एक बात आपको पता होगा कि लॉ ऑफ कंजर्वेशन मोमेंटम से क्या होता है, M one U one plus M two U two equal to M one V one plus M two V two. ये बात आपको, अ, अभी थोड़ा देर पहले आप अगर देखे होंगे इसका लेक्चर वीडियो, अ, थ्योरी पार्ट, तो उसमें हम बताया है, नहीं तो इसके नीचे लिंक है, देख लीजिए आप, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो आप इनका देख सकते हैं थ्योरी में, ठीक है। तो इनिशियली में ये रेस्ट पे था तो you one zero हो जाएगा, ठीक है, एंड you to zero हो जाएगा, तो ये पूरा पार्ट जीरो हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है। तो M one V one equal to M two V two, और अगर इधर आएगा तो माइनस में आ जाएगा, ठीक है। तो M one V one equal to minus का एम टू we to आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से, क्योंकि गन एंड बुलेट दोनों इनिशियली रेस्ट पे था। तो ये फॉर्मूला हम यूज़ कर लें यहाँ पे, तो क्या होगा, एम वन यू वन और एम टू we to. तो वो सिंपल सी बात है कि मास ऑफ राइफल दे रखा है टू पॉइंट फाइव के जी एंड इसका जो रिकॉल वेलोसिटी है 1 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। और यहाँ पे बुलेट का जो मास है ये तो पता नहीं, मास ऑफ बुलेट हमको नहीं पता है, लेकिन वेलोसिटी पक्का है कि 100 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। यहाँ पे तो ये तो हम निकाल लेंगे यहाँ से, पॉइंट उड़ेगा ये थर्टी टेन, ठीक है। तो ये नीचे 100 डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है। तो one thousand twenty five by one thousand equal to mass of bullet. तो therefore mass of bullet equal to आ गया zero point zero two five K G, ठीक है। तो ये के जी में आ जाएगा zero point zero two five. तो आई थिंक ऑप्शन में क्या दे रखा है, zero point two five K जी, कहाँ मिस हो गया, देख लेते एक मिनट, कहीं मल्टीप्लाई में तो गलती नहीं हुआ, देख लेते एक मिनट। नहीं सही है, कहीं भी प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन हो सकता है आप लोग देख लीजिए कैलकुलेशन, क्योंकि फॉर्मूला ये लगने वाला है। आई थिंक हमको लग रहा है सब जगह सही है। तो यहाँ पे मास जो है ना two point five zero twenty five K G होना चाहिए, ठीक है, तभी इसका जो है एग्जैक्ट सही हो पाता है। ट्वेंटी फाइव अगर के जी लेते हैं तो आपका ये सही आ जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव नीचे हम टेन नहीं आएगा, ये हंड्रेड आ जाएगा, तो that is वो आपका आंसर आ जाएगा। तो अदरवाइज इसके अनुसार यही आंसर होना चाहिए, ठीक है, इस सवाल के अनुसार। तो फिर चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए क्या है यहाँ पे दिया हुआ, थर्ड के बाद फोर्थ में। ओके, तो इसमें दे रखा है क्वेश्चन में कि a certain force acting on body of mass fifteen K G, ठीक है। तो यहाँ पे मास दे रखा है फिफ्टीन के जी है, ठीक है, और टाइम दे रखा है थ्री सेकेंड काम किया इस पर, and gives a velocity of two metre per second. तो इनिशियल वेलोसिटी मान लीजिए जीरो पर होगा बॉडी, तो इसका फाइनल हो गया होगा टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है। पूछा गया find the magnitude of force. Force निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, पहले ए चाहिए। ए के, के लिए फॉर्मूला होता है V minus U upon T. तो वी हो गया आपको टू माइनस का जीरो अपन थ्री, ठीक है, तो ये हो गया आपको टू बाई थ्री।
What is that, और टू बाई थ्री हो गया मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब ये मास हो गया फिफ्टीन के जी, ठीक है, तो एफ इक्वल टू होता है एम इंटू ए, तो एम हो गया आपको यहाँ पे और फिफ्टीन इंटू ए तो भी निकला टू बाई थ्री, ये कट जाएगा फाइव टाइम में, तो फाइव टू या टेन, that is ten newton, ठीक है। तो फोर्थ आपका जाएगा टेन न्यूटन, तो दैट इज द आंसर, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखते हैं, फोर्थ के बाद फिफ्थ में, a cricket ball of mass zero point one five K G, ठीक है। तो मास ऑफ क्रिकेट बॉल जो है हाँ, यहाँ पे zero point one five K G दे रखा है, ठीक है, ये बात। फिर इसके बाद क्या रखा है कि with the velocity of one point two metre per second, तो क्रिकेट बॉल का जो वेलोसिटी है that is one point two metre per second, ठीक है, यहाँ तक। Find the impulse on the ball and the average force applied by the player if it is able to stop the ball in zero point one eight second. तो रोका कब यहाँ पे, it means zero point one eight second में ये बॉडी स्टॉप हो जाता है बॉल, ठीक है। तो यहाँ पे ओके, तो हम बात करते हैं यहाँ पे कि इसका जो वेलोसिटी दे रखा है यहाँ पे दैट इज़ वन पॉइंट टू, मतलब फाइनल वेलोसिटी इसका जीरो होने वाला है, ठीक है, बॉडी का, क्योंकि प्लेयर जो है वन पॉइंट एट सेकेंड में इसको रोक लेता है, ठीक है, यहाँ पे। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे ACCELERATION क्या हुआ होगा बॉडी का, ACCELERATION इक्वल टू होता है we minus you by T, मतलब final velocity minus initial velocity upon time. तो फाइनल हो गया जीरो माइनस इनिशियल दे रखा one point two divided by zero point one eight. It means अगर इसको सॉल्व करें तो that will be twelve by eighteen, और ये एक जीरो ऊपर चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि दो जीरो यहाँ पे एक जीरो नीचे आएगा, दो जीरो ऊपर जाएगा, तो एक जीरो कट के एक जीरो आएगा, ठीक है। तो इट मीन्स व्हाट, आप अगर चाहे तो काटने के लिए काट सकते हैं। आ, तो ये हो गया मीटर पर सेकेंड इसको, ठीक है। सिक्स अगर काट लेते तो सिक्स एट एटीन, सिक्स टू ट्वेंटी, है ना, twenty upon three, six by three, six point three approx आएगा। तो ये आ गया आपका यहाँ पे that is what twenty upon three metre per second square, ठीक है। तो ये आ गया आपका ACCELERATION, ठीक है। आगे हम बात करने वाले यहाँ पे what is that impulse. Impulse is what force into time. तो एटलीस्ट एट फर्स्ट हमको FORCE चाहिए, force equal to M into A होता है। तो मास हो गया आपको यहाँ पे इसका बॉडी का जो मास दे रखा है that is given to zero point one five K G, ठीक है। तो zero point one five into twenty upon three, ठीक है। तो ये कट जाएगा आपको जीरो जीरो थ्री, ये कट गया, ठीक है। तो आपको आ रहा है यहाँ पे वन न्यूटन FORCE आ गया, ठीक है। तो इम्पल्स का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, इम्पल्स आपको होता है, अच्छा ये आपको एक बात समझना है कि ACCELERATION जो है निगेटिव आ रहा है, ठीक है, ये माइनस में था, यहाँ पे निगेटिव आ गया ACCELERATION, ठीक है। तो ये माइनस में आएगा तो इसको आप माइनस कर लीजिए, FORCE आ गया माइनस में, ठीक है। तो हम बात करेंगे यहाँ पे FORCE आ गया तो इम्पल्स की बात करेंगे इक्वल टू होता है एफ इंटू टाइम टी, तो एफ इंटू टी, एफ आ गया आपको वन माइनस में और टाइम हो गया जीरो पॉइंट वन एट।
इट मीन्स निगेटिव का zero point one eight newton second that is impulse, ठीक है। ये तो आपका इम्पल्स आ गया। और फिर हम बात करेंगे यहाँ पे क्या कि, अ, फ-, अ, FORCE का, तो FORCE आपका आ गया यहाँ पे वन न्यूटन, ठीक है, निगेटिव में। तो ये तो आपका आंसर होगा FORCE that is one newton and impulse zero point one eight newton second. तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो FORCE that is one newton आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सेकेंड नहीं आएगा, न्यूटन आएगा, ठीक है, यहाँ पे। और ये zero point one eight newton second impulse आएगा, ठीक है, क्योंकि पहले इम्पल्स बोला था फाइंड करने, फिर बाद में FORCE का था फाइंड करने, ठीक है। तो लेट्स व्हाट, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं क्या है ये आगे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया है, देखिए, अ, इसमें क्वेश्चन में क्या दे रखा है, a motor, uh, car of mass is two thousand K G, ठीक है। तो मास दे रखा है इसका that is two thousand K G and moving with a certain velocity it is brought to rest by the applications of brakes, ठीक है। तो ब्रेक लगाने के बाद इसका फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गया, ठीक है, यहाँ पे। And within distance move twenty metre, तो ये जो है उस टाइम में एक डिस्टेंस मूव कर गया ब्रेक मारने के बाद ट्वेंटी मीटर, ठीक है, यहाँ पे। And when the average resistance being offered by five hundred newton है, इसमें जो FORCE लगा है दैट इज फाइव हंड्रेड न्यूटन, ठीक है, ये FORCE काम किया, सॉरी फाइव थाउजेंड न्यूटन ये FORCE काम किया इसमें, ठीक है। अब पूछा गया what was the velocity of that motor car, तो किस वेलोसिटी से बॉडी किया था, ठीक है, तो ये बात पूछा गया। तो पहले तो हम ACCELERATION निकाले, तो ACCELERATION होगा F by M equal to, uh, five thousand upon two thousand, three zero तो कैंसिल हो जाएगा, फाइव बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया five by two metre per second, ठीक है, स्क्वायर। तो ये ACCELERATION आ गया आपका यहाँ पे। आगे हम बात करेंगे यहाँ पे फॉर्मूला देख, देखिए, अ, यहाँ पे फॉर्मूला होगा वी ए, ठीक है, और एस में V square equal to U square plus two S, क्योंकि ये सब फॉर्मूला हम बहुत बार बता चुके हैं आपको, पिछले चैप्टर में आप देख लीजिए बहुत सारा क्वेश्चन इसमें इस मेथड पे किया हुआ है। तो वी हो गया आपको यहाँ पे that is what zero, U तो पता नहीं, टू इंटू, अच्छा ए की बात करें तो ए हो गया फाइव बाई टू, ठीक है। मतलब क्या होगा देखिए, एक बात आपको समझना क्या है, एस हो गया यहाँ पे, हम्म, ट्वेंटी मीटर। समझने के बाद ये है कि यहाँ पे जो ACCELERATION होगा ये निगेटिव होगा, क्यों, क्योंकि ब्रेक मारा गया है ना, तो ACCELERATION, अ, यहाँ पे रिटार्डेशन होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, निगेटिव FORCE की वजह से रिटार्डेशन होगा। तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पे अगर मान लीजिए माइनस रहेगा तो ये आपको माइनस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे। तो ये आपको फाइव टू जो हंड्रेड आ जाएगा इधर, है ना, sorry five into twenty hundred equal to U square, तो यू इक्वल टू आपको टेन आ जाएगा, ठीक है। तो जो बॉडी का स्पीड होगा ना दस मीटर पर सेकेंड से बॉडी चल रहा था, ठीक है, इसका मतलब ये होगा, ठीक है, ये बात। तो ये आपका आंसर करेक्ट है, तो टेन मीटर पर सेकेंड इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो फिर चलते हैं हम लोग सेवन नंबर के क्वेश्चन में, देखिए क्या क्वेश्चन दे रखा है सेवन में।
ओके तो सेवन में क्वेश्चन दे रखा a body of mass zero point five K G है ना, बॉडी का मास जीरो पॉइंट फाइव के जी है and undergoes a change in the velocity of four centimetre per second in four second. तो इसका जो चेंज हो रहा है वेलोसिटी का जीरो पॉइंट फोर ये फोर सेंटीमीटर चार सेकेंड में, ठीक है। तो फोर्स क्या काम कर रहा है इसमें, ठीक है। तो हमें जो दे रखा दे लीजिए मास दे रखा बॉडी का जीरो पॉइंट फाइव के जी, ठीक है, इस तरीके से। और उसके बाद दे रखा है जो इसका वेलोसिटी है that is what initial velocity, तो ये जीरो होगा, ठीक है। और वेलोसिटी फाइनल हो गया आपका यहाँ पे फोर इंटू टेन पे power minus two metre per second, क्योंकि हम इसको सेंटीमीटर में था मीटर में कन्वर्ट कर दे, ठीक है। एंड टाइम दे रखा फोर सेकेंड है। हमें क्या निकालना है यहाँ पे फोर्स, तो फोर्स के लिए पहले ACCELERATION चाहिए, ए इक्वल टू होता है v minus U by T, ठीक है, यहाँ से। तो वी हो गया यहाँ पे what is that v, v हो गया आपको यहाँ पे फोर इंटू टेन पे पावर माइनस का two into zero by time is what four, sorry time is what four second, ठीक है, ओके। तो ये तो चार से चार कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, माइनस होने के बाद तो is what A equal to आपको हो गया, क्योंकि four into ten power minus two में से जीरो होगा तो ये फोर ही बचेगा, ठीक है। तो फोर इंटू टेन पे power minus four by four and ये four four cancel, that is ten पे पावर माइनस का फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये आपका ACCELERATION. और उसमें मास दे रखा है जीरो पॉइंट यहाँ पे फाइव के जी, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा यहाँ पे हम बात करेंगे तो अच्छा सॉरी यहाँ पे माइनस टू था ना पावर में, तो ये नेगेटिव होगा, माइनस टू हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। तो ये माइनस टू था यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे तो यहाँ पे माइनस फोर आ गया था मैंने मिस्टेक से, तो ये हो गया ten power minus two metre per second square. हमें निकालना force that is M into A, M हो गया यहाँ पे zero point five into A is what ten by power minus two, तो ये पॉइंट उड़ेगा नीचे टेन आएगा, ये टेन ऊपर जाएगा ऐड हो जाएगा, that is five into ten by power minus का थ्री न्यूटन, ठीक है। तो ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो five into ten power minus three newton, तो फिर भी the answer of this question, ठीक है। और इसका आंसर सही दिया हुआ, ठीक है। फिर चलते हम लोग हाँ, एट नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है। ओके, तो एट में क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे देखिए, A force of 8 Newton is acting on 8 kg mass for 4 second. Provide, uh, it some velocity, calculate the velocity, ठीक है। तो यहाँ पे हम अगर बात करें, यहाँ पे एक फोर्स है 8 न्यूटन, ठीक है, ठीक है, ये काम कर रहा है और मास दे रखा है बॉडी का 8 के जी, ठीक है, सीधी बात है। तो पूछा गया 4 सेकेंड तक काम किया है तो वेलोसिटी क्या होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं अगर जीरो से बॉडी चलना शुरू किया है, हमें वी पूछा गया, टाइम दे रखा है यहाँ पे 4 सेकेंड है, ठीक है। तो देखिए क्या करना हमें यहाँ पे, सबसे बड़ी बात है कि हमें निकालना है वी। तो पहले हम ए निकाल लेते हैं यहाँ से, ए इक्वल टू होता है एफ बाई एम, तो एफ हो गया एट और एम हो गया eight, that is one metre per second square, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया acceleration one metre per second square. हमें क्या चाहिए यहाँ पे, ए का फॉर्मूला एक और होता है B minus U upon T, ठीक है। तो इस तरीके से v equal to U plus A T निकाल सकते हैं इससे, है ना। तो ए का वैल्यू वन है, है ना, बी निकाला हमें, यू तो जीरो है, टाइम दे रखा फोर है, ठीक है। इस तरीके से टाइम फोर सेकेंड दे रखा है यहाँ पे, तो ये काम कर जाएगा, फोर इंटू वन फोर हो गया, देयरफॉर तो we equal to आप निकाल सकते हैं यहाँ पे फोर, ठीक है, मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो वी जो होगा आपको यहाँ पे फोर मीटर पर सेकेंड होगा, that will be the answer, ठीक है। आगे हम बात करेंगे, देखिए नाइन में क्वेश्चन क्या दे रखा है, what would be the weight of the body by of mass fifty K G ना। तो बॉडी का जो मास दे रखा फिफ्टी के जी है, ठीक है, on the surface of moon, okay. तो यहाँ पे मून का सरफेस क्या रखा, ठीक है, where G equal to one by six metre per second square, और जी के बारे में क्या रखा one point six metre per second square, ठीक है। तो आपको पता हो कि फोर्स इक्वल टू या वेट इक्वल टू होता है एम जी, एम हो गया fifty into one point six, ये उड़ेगा टेन कटेगा सिक्सटीन फाइव जा एटी न्यूटन, ठीक है यहाँ पे। अच्छा, उसके बाद पूछा गया कि वेट है ना, what would the it mass, तो मास तो वही रहेगा, मास तो कभी चेंज होता नहीं, तो मास तो फिफ्टी के जी है तो फिफ्टी के जी रहने वाला, ठीक है। तो मास जो है बॉडी का मून पे फिफ्टी के जी होगा, ठीक है। मास किसी बॉडी का है ना कहीं भी चेंज नहीं होता, मास हमेशा वही रहेगा, ठीक है। सिर्फ वेट चेंज होता है जी की वजह से। वेट भी क्यों चेंज होता है, क्योंकि वेट होता है W equal to M G, और जी हर जगह चेंज हो जाता है इसलिए वेट चेंज हो जाता है, बाकी मास हमेशा फिक्स होता है, ठीक है। तो आगे हम बात करेंगे यहाँ पे नाइन नंबर के बाद टेंथ में क्वेश्चन क्या है देखिए। ओके, तो टेंथ में क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे देखिए कि a body jumps a distance two metre on the surface of earth, ठीक है, and what distance will he jump on the surface of moon where G is one by six of the value of the surface of the earth. Okay, तो क्वेश्चन को आई थिंक ये बात आप समझ के होंगे कि एक बॉडी है, है ना, तो वो अर्थ के सरफेस पे जंप करता है दैट इज़ टू मीटर, ठीक है, और मून के सरफेस वो कितना जंप कर पाएगा, ठीक है, वही अगर वेलोसिटी से जंप करे तो। और एक बात है कि जो जी है ना यहाँ पे मून का, दैट इज़ अर्थ का वन बाई सिक्स है ना, तो अर्थ का सिक्स्थ है, ठीक है। तो अब देखिए कैसे इसको सॉल्व करें। तो सबसे पहले हमको इसमें निकालना क्या है कि किस वेलोसिटी से कूदता है बॉडी, है ना। तो मान लीजिए यहाँ पे हमें दे रखा है फाइनल वेलोसिटी तो जीरो हो जाना, ठीक है, कूदेगा तो ऊपर जाकर जीरो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे दूसरी बात इनिशियल वेलोसिटी जो है वो ये हमें फाइंड करना है, ठीक है। और एक्सेलरेशन जो दे रखा है यहाँ पे दैट इज माइनस जी होगा, क्योंकि बॉडी ऊपर की ओर कूदता है तो जी नीचे लगेगा, तो ये ए निगेटिव हो जाएगा यहाँ पे, तो ये बात आपको पता होगा, ठीक है।
और डिस्टेंस यहाँ पे दे रखा है एस टू मीटर, ठीक है, इस तरीके से। तो आपको पता होगा कि वी ए यू है ना, यहाँ पे वी यू एस में कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हैं, तो V square equal to U square plus two S लगा लेते हैं। तो जी हो गया, यू तो पता ही नहीं हमें, प्लस का टू टाइम ए हो गया आपको माइनस का जी इंटू एस हो गया टू, ठीक है। तो you square equal to आएगा आपको इधर, तो माइनस का you square equal to आ गया आपको माइनस का फोर जी, ठीक है, कैंसिल हो जाएगा, तो you square equal to हो गया आपको फोर जी, है ना। तो ये फोर जी से कूद रहा है बॉडी, ठीक है, मतलब इस वेलोसिटी से बॉडी कूदता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे आगे कि ये तो हो गया अर्थ के लिए, और मून के लिए हम बात करेंगे मून पे, ठीक है। तो यहाँ पे we zero होगा कूदेगा तो यू आपको पता है U square that is four G, है ना। And what is that, आगे हमको पता है यहाँ पे जो ए दे रखा है, ठीक है, that is what, ये माइनस का हमको जी बाई सिक्स होगा, ठीक है, क्योंकि अर्थ का वन सिक्स है मून का, ठीक है, ACCELERATION ऑफ मून। और हमें एस निकालना है तो एस निकल जाएगा, ठीक है, इस तरीके से, तो हमें एस फाइंड आउट हो जाएगा, ठीक है। तो हम लगा लेते हैं फॉर्मूला फिर से वही वाला, V square equal to U square plus two S, तो V square equal to U square plus का टू ए एस, ठीक है। तो वी स्क्वायर मतलब zero and U square what four G plus का टू इंटू ए यहाँ पे क्या हो गया माइनस का जी बाई सिक्स, ठीक है, इंटू एस। और हमें एस तो फाइंड करने हैं, ऐसी तो चाहिए हमें, तो I think ये करेगा टू थ्री सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अच्छा ये फोर जी को इधर ले आते तो माइनस का फोर जी हो गया इक्वल टू यहाँ पे माइनस का जी अपन थ्री इंटू का एस, ये जी सी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो that is what four into three equal to S. तो यहाँ पे जो एस होगा वो ट्वेल्व मीटर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे, तो therefore S equal to twelve metre. तो ये जो जंप कर पाएगा मून के सरफेस पे वो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व मीटर हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसको आप दोनों तो, दूसरे तरीके से बना सकते हैं, दोनों को डायरेक्ट डिवाइड कर दीजिए दोनों इक्वेशन को, ठीक है। तो बना के दोनों को डिवाइड कर दीजिएगा तो दोनों में आपको डायरेक्ट इस तरीके से आ जाएगा आंसर, तो आपको जैसा अच्छा लगे। आगे हम चलते हैं टेंथ के बाद इलेवन क्वेश्चन में, देखिए इलेवन क्या रखा क्वेश्चन, ओके। तो इलेवन क्वेश्चन रखा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो बॉडी है, टू बॉडी जो mass one K G and two K G respectively moving in the direction of opposite to each other. तो दो बॉडी है, मान लीजिए एक इधर जा रहा है, ठीक है, एक बॉडी इधर आ रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, एक एक के जी का है, दोनों का वेलोसिटी जो है फाइव मीटर, ठीक है। तो calculate the total momentum of the system before the collision, ठीक है। तो मान लेता हूँ टोटल मोमेंटम कैसे निकालें, तो सीधी सी बात है M one U one plus M two U two, ठीक है। ये बिफोर द कोलिजन होता है और दोनों का वेलोसिटी सेम है, तो इस तरीके से क्या होगा यहाँ पे वन इंटू फाइव, ठीक है, ओके। एक का उल्टा करेंगे, वेलोसिटी उल्टा होगा, क्यों? क्योंकि देखिए एक का डायरेक्शन उल्टा है, ठीक है, तो हम यू को इस डायरेक्शन उल्टा लेते हैं, तो हो गया यहाँ पे एम टू माइनस का you to, ठीक है, यहाँ पे क्योंकि एक का डायरेक्शन उल्टा है, तो what is that, M one हम मान लेते हैं वन के जी, ठीक है, इंटू वेलोसिटी है फाइव माइनस का एम टू मान लेते हैं टू एंड ये दे रखा फाइव, तो नेट मोमेंटम जो होगा यहाँ पे कितना होगा, फाइव माइनस का वन इंटू फाइव फाइव हो जाएगा, ठीक है, एंड फाइव टू टेन हो जाएगा। तो यहाँ तो आ रहा है हमको माइनस का फाइव के जी मीटर पर सेकेंड, ठीक है, बट आंसर देखा फोर के जी, तो एक बार चेक कर लेते फिर से कहीं मिस तो नहीं है फिर। ओके, सब कुछ क्लियर है, हो सकता है इसमें आंसर मिस हो, ठीक है, तो इसका आंसर माइनस फाइव के जी, ठीक है, ये होने वाला है। ओके, तो इसमें आंसर मिस लग रहा है, ठीक है। आगे चलते हम लोग ट्वेल्थ क्वेश्चन देखिए क्या है ट्वेल्थ में क्वेश्चन। ओके, तो ट्वेल्थ में क्वेश्चन दे रखा है बुलेट ऑफ मास फिफ्टीन ग्राम, ठीक है, तो मास ऑफ बुलेट जो है दैट इज़ फिफ्टीन ग्राम, ठीक है, यहाँ पे। उसके बाद क्या रखा कि with the velocity one twenty metre per second, तो velocity of bullet that is one twenty metre per second, ठीक है। हाँ, बाकी दे रखा कि the gun recoil with the velocity one metre per second, तो वेलोसिटी ऑफ गन जो है that is one metre per second, ठीक है, रिकॉल वेलोसिटी। हाँ, the gun recoil with velocity, अच्छा ठीक है, ये दो बार दे रखा है, ठीक है, तो ये एक मिस है, ठीक है, इस तरीके से। तो गन जो है रिकॉल वेलोसिटी कर रहा है one point one metre per second, ठीक है, तो find mass of the gun, ठीक है, तो हमको मास ऑफ गन फाइंड करना है, ठीक है। तो आपको पता होगा कि इससे पहले हम ये फॉर्मूला यूज़ किए थे, मास ग्राम है तो इसको के जी बना लेते हैं, ठीक है। क्या होगा, M B V V equal to minus का mass of gun into velocity of gun, ठीक है, इस तरीके से हम लगा लेते हैं फॉर्मूला, क्योंकि इनिशियली दोनों रेस्ट में था तो जो मोमेंटम पहला होगा वही दूसरा का होगा, लॉ ऑफ कंजर्वेशन मोमेंटम से, ठीक है। तो हम यूज़ करें यहाँ पे तो M B that is fifteen upon one thousand into B one twenty equal to V G हो रहा है यहाँ पे वन इंटू एम जी, तो निकालना हमें ये मल्टीप्लाई होके जीरो जीरो कट जाएगा, तो पंद्रह गुना बारह एक सौ अस्सी अपन वन हंड्रेड, एक जीरो फिर कटेगा, तो M of G equal to that is what one point eight K G, ठीक है। तो therefore mass of gun equal to one point eight K G, that will be the answer, ठीक है। तो ये आंसर होगा, ठीक है। आगे फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या है।
ठीक है, इसका आंसर इस पर मैच कर गया। तो थर्टीन में देखिए क्वेश्चन क्या दे रखा है। देखिए किसी किसी में इसका आंसर मिस दे रखा है क्योंकि पुराना एडिशन का बुक है, आपके पास अगर है नया वाला तो देख लीजिए आप उससे मैच करा के, तो आप में कुछ हो सकता है न्यू आंसर आ जाए, ठीक है। तो बाकी जो बता रहे आंसर आप कंफर्म रहिए कि आपको आंसर गलत नहीं बताएंगे, ठीक है, सारा आंसर आपका सही आएगा, ठीक है। ओके, तो थर्टीन में क्वेश्चन देखते हैं क्या है थर्टीन में क्वेश्चन। ओके, थर्टीन में क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे देखिए, a force of three newton acting on a body, ठीक है, फोर थ्री न्यूटन काम कर रहा है और मास दे रखा है यहाँ पे बॉडी का जीरो पॉइंट फाइव के जी, ठीक है, and rest at a for ten second, ठीक है, तो टाइम दे रखा है यहाँ पे that is ten second. Find the final velocity and momentum of the body after ten second, ठीक है, तो टेन सेकेंड बाद बॉडी का मोमेंटम क्या होगा ये हमें फाइंड करना है। तो हमको सिंपल सी बात है, फाइंड ACCELERATION निकाल लेते हैं पहले, है ना। हमको पहले मोमेंटम क्या होता है, v into sorry momentum is force into time, ठीक है, तो force into time that is momentum, आपको इससे पहले बता चुके हैं। तो फाइनल वेलोसिटी भी निकालना है, तो वेलोसिटी के लिए आपको पहले ACCELERATION चाहिए, तो पहले हम ए निकाल लेते हैं। ए इक्वल टू होता है F by M, that is three upon zero point five and ये पॉइंट आएगा तो सिक्स आ जाएगा, ठीक है, तो that is six metre per second, ठीक है, ACCELERATION आ गया। तो इक्वल टू होता है, हम्म, आपको सिंपल सी बात है, v equal to u plus a t लगा लीजिए, v equal to u plus a t, ठीक है, तो यू गया zero plus a that is six into t हो गया आपको यहाँ पे टेन, सिक्सटी मीटर पर सेकेंड। देखिए आपको बहुत से बच्चे को लगता है कि ए से यू हम जीरो क्यों ले, क्योंकि यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी के बारे में कुछ कहा नहीं गया था, ठीक है, तो हमें इसलिए ये जीरो लेना पड़ा, ठीक है, यहाँ पे। ओके, उसके बाद हमें फिर निकालना है व्हाट इज दैट मोमेंटम, ठीक है, तो मोमेंटम आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं, that is what F into T is momentum, ठीक है। तो इससे पहले हम बता चुके हैं मोमेंटम एफ इंटू टी होता है, तो फोर्स हो गया आपको थ्री और टाइम हो गया टेन सेकेंड, ठीक है, तो दैट इज तो थर्टी के जी मीटर पर सेकेंड, ठीक है, इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो मोमेंटम आ गया थर्टी के जी या न्यूटन सेकेंड भी कह सकते हैं, क्योंकि आपको पता है F into T that is momentum, ठीक है, और यही इंपल्स होता था, तो हमको पता था इंपल्स क्या होता है, that is what nothing else but momentum, है ना, तो नथिंग इट बट मोमेंटम, तो आपको इससे पहले आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो ये बात आप एक बार फिर से देख लीजिए, अगर नहीं समझ में आए तो आपको क्लियर हो जाएगा। फिर चलते हम लोग फोर्टीन में, देखिए क्वेश्चन क्या है फोर्टीन में। ओके, तो फोर्टीन में क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, a force of eighty newton acting on certain mass of three second, ठीक है, तो फोर्स हो गया आपको एटी न्यूटन, ये काम करे कितने सेकंड के लिए, टाइम आपको दे रखा है थ्री सेकेंड, ठीक है, एंड वेलोसिटी दे रखा आपको यहाँ पे सिक्स मीटर पर सेकेंड, ठीक है। Find the mass of the body, तो आपको मास फाइंड करना है, ठीक है। तो when the body initially at rest, तो ये हो गया आपको जीरो, ठीक है। तो इससे आपको यू निकाल सकते हैं यहाँ पे, है ना, सॉरी ए निकाल सकते हैं। ए इक्वल होता है आपको v minus u upon t, तो वी कितना है आपको six minus zero by three, it means two metre per second square. Acceleration आ गया, आपको क्या चाहिए फोर्स, सॉरी मास, तो मास कोड होता है फोर्स अपन एक्सेलरेशन, फोर्स हो गया एटी अपन टू कर जाएगा फोर्टी के जी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको मास निकाल सकते हैं, ठीक है। तो that is what forty K G equal to mass, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर चलते हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरे पास, देखिए फिफ्टीन में क्या है क्वेश्चन, तो फिफ्टीन में क्वेश्चन रखा है a toy of mass zero point one K G, ठीक है, एंड मास दे रखा है यहाँ पे जीरो पॉइंट वन के जी, ठीक है, and speed five metre per second, ठीक है। तो वेलोसिटी देखा फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। When push forward, जब इसको आगे को धक्का दिया जाता है तो ये मतलब फाइव मीटर पर सेकेंड से चलने लगता है, ठीक है। What is the impulse given to the toy, तो इसको कितना इम्पल्स दिया गया होगा, ठीक है। तो इम्पल्स के लिए और तो कुछ मिला नहीं इसमें, ऐसे कैसे पूछ सकते हैं, ये कम से कम टाइम तो चाहिए, फोर्स इंटू टाइम तभी तो निकलता। That is what mass upon velocity से कोई रिलेशन नहीं आएगा। तो आई थिंक इसमें मिसिंग है ना, हमको लगता है यहाँ पे जो फोर्स पूछता टाइम दे रखा होता जीरो पॉइंट वन सेकेंड तो कुछ आ जाता, ठीक है। तो टाइम अगर जीरो पॉइंट वन सेकेंड देगा तो एक्सेलरेशन आ गया क्या, five upon zero point one, that is fifty metre per second square, और इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, that is what mass है, मास का जीरो पॉइंट वन के जी यहाँ पे, ठीक है। तो इसका जो मास है that is zero point one K G, ठीक है। तो आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पे, force F equal to M A, M हो गया zero point one into fifty, ठीक है। तो ये आपका हो गया फाइव न्यूटन। आई थिंक कुछ मिसिंग है इसमें, है ना, तो क्या होगा ये तो पता नहीं एग्जैक्ट, लेकिन टाइम जीरो पॉइंट वन अगर ले ले तो ये बन जाता, ठीक है। तो कुछ ना कुछ मिसिंग है। चलते हम लोग फिर सिक्सटीन में, देखिए क्वेश्चन क्या है सिक्सटीन में। तो इसमें क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, projectile weighing two hundred K G fire from a gun with the velocity five hundred metre per second, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रोजेक्टाइल का वेलोसिटी रखा है, ठीक है, that is two hundred K G, ठीक है। मास ऑफ यहाँ पे मास दे रखा है, सॉरी ठीक है। एंड उसके बाद वेलोसिटी जो है प्रोजेक्टाइल का that is what 500 metre per second. Projectile का मतलब होता है देखिए कुछ मतलब इस तरीके से समझ लीजिए कि वो, एक गोला टाइप से होगा, ठीक है, तो वो फेंका गया इस तरीके से। If the veloc-, uh, if the recoil velocity of the gun is 12.5 meter per second, है ना, तो गन का जो है वेलोसिटी आ गया, ठीक है, that is 12.5 metre पर सेकेंड। तो मास क्या होगा, ठीक है, तो मास ऑफ गन क्या होगा पता नहीं, ठीक है। तो हम निकाल लेते वही बात, इससे पहले जो हम किए थे use, M one V one equal to M minus का एम टू we to, ठीक है। तो ये तो माइनस यूज करते हैं इसलिए डायरेक्शन शो करने के लिए, तो ये फॉर्मूला यूज कर लेते हैं हम यहाँ पे। इससे क्या मिलेगा, एम वन की बात करें तो two hundred into five hundred equal to that is twelve point five multiplied by M of G mass of gun, ठीक है। तो ये अगर नीचे आ गया था तो क्या मिलेगा हमको यहाँ पे देखिए two hundred into five hundred divided by twelve point five, point उड़ेगा ऊपर जाएगा ten, that is M of G. अभी कट सकता है ना, ट्वेंटी फाइव से कट जाएगा तो ट्वेंटी फाइव से कटेगा फाइव टाइम, ठीक है, और ट्वेंटी फाइव से टू जीरो, ठीक है, तो फाइव से फाइव फोर जा ट्वेंटी, कितना हो गया एट पे तीन जीरो है, तो एम जी आ गया एट थाउजेंड के जी, ठीक है। ये है ना, ठीक है, फोर टू जा एट, दो जीरो एक तीन जीरो है, इस तरीके से, तो एम जी आ गया एट थाउजेंड के जी। That will be the answer of this question, ठीक है। यहाँ पे तो आगे चलते सेवन ट्वेंटी, सेवनटीन में क्वेश्चन देखिए क्या दे रखा है। तो सेवनटीन में क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, a car of mass 2500 kg accelerate at the rate of 4 meter per second square and then the rate of 16 meter per second square. Calculate the ratio of force exerted by the engine in the two cases. तो मान लीजिए F one and F two का हमको रेशियो चाहिए, ठीक है, इस तरीके से। तो कैसे निकालें, एफ टू होगा जैसे M into A one upon M upon A two, ठीक है, ये तो कट जाएगा। ए वन कितना दे रखा हमको, ए वन एक बार फोर है, है ना, और दूसरे बार सिक्सटीन है, तो कट के वन बाय फोर आ जाएगा, तो one ratio four that will be the answer, ठीक है। तो ये आपको आ जाएगा, ठीक है। ये सिंपल था। आगे चलते हैं, एटीन में देखिए क्वेश्चन में क्या दे रखा आंसर। एटीन में क्वेश्चन दे रखा है two masses of seven K G and twelve K G are connected at the two ends of a light string extensible string that passes over the frictionless pulley as shown in the figure, ठीक है। और find acceleration of masses and tension in the string when the masses are released. Okay, तो सिंपल सी बात है कि क्या रखा है यहाँ पे एक बात कि टेंशन क्या होगा, ठीक है, जब मासेस को ऐसे नॉर्मल छोड़ा गया है तो इसमें टेंशन क्या होगा, तो इसमें भी है एक तरफ ट्वेल्व के जी है, ठीक है। देखिए इसको समझते हैं क्या है। देखिए इधर का मास तो ट्वेल्व है, है ना, तो ये इधर ज़्यादा होगा तो मतलब सिंपल सी बात है ये नीचे चलेगा, ठीक है। बॉडी टेंशन जो होता है वो अवे फ्रॉम द बॉडी लगता है, ठीक है, ऊपर की ओर यहाँ पे टेंशन लग रहा मान लेते हैं, ठीक है। तो हम इसके लिए क्वेश्चन अगर लिखना चाहते तो क्या होगा, ठीक है, टी ऊपर की ओर है तो ये देखिए इधर सेवन के जी है, है ना, बॉडी का मास, इधर ट्वेल्व के जी है, तो आपको पता होगा कि ये ट्वेल्व के जी अगर छोड़ दे इसको तो इधर बॉडी चलेगा ना, ये इधर घूमने लगेगा, ये ऊपर जाएगा पार्ट, ये नीचे, क्योंकि इधर मास ज़्यादा है तो इधर नीचे आएगा, इधर ऊपर जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो हम इस पार्ट के लिए अगर बात करें तो नीचे काम करेगा यहाँ पे, इसके लिए यहाँ पे आप बी बना लेते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम, ठीक है। तो नीचे काम करेगा, इसका मास अगर ट्वेल्व के जी है तो वन ट्वेंटी जी है ना, एम जी वन ट्वेंटी, ठीक है, इधर काम करेगा नीचे और ऊपर काम करेगा टेंशन, ठीक है, और एक्सेलरेशन इसका ए है माना हुआ। तो आप बता सकते हैं यहाँ पे क्या होगा, नीचे जा रहा बॉडी, तो इक्वेशन जो होगा net force equal to M होता है न्यूटन के सेकेंड लॉ से, तो वन ट्वेंटी माइनस का T equal to M A, M A मतलब ट्वेल्व एम ए है, ठीक है, ट्वेल्व ए। ये तो हो गया फर्स्ट इक्वेशन आपका। अब इससे हम लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, इक्वेशन दूसरे से क्या आएगा, देखिए नीचे लगेगा एम जी मतलब सेवेंटी, ऊपर आएगा टी मतलब सेवन जी आएगा नीचे, ठीक है, ऊपर आएगा यहाँ पे टी। तो मतलब सबसे दोनों में बड़ा कौन है, टी बड़ा है, क्योंकि ये ऊपर जा रहा है तो टी बड़ा होगा, तो T minus seventy equal to कितना हो गया, सेवन ए। इन दोनों को सॉल्व करने से हमको क्या मिलेगा यहाँ पे, ए मिलेगा, ठीक है। देखिए टी टी कैंसिल हो जाएगा, तो वन ट्वेंटी माइनस सेवेंटी कितना होगा, फिफ्टी है ना, फिफ्टी इक्वल टू यहाँ पे आएगा twelve plus seven nineteen A, ठीक है। तो ए इक्वल टू कितना हो गया, ए इक्वल टू आ गया फिफ्टी बाय नाइनटीन, ठीक है। तो fifty by nineteen it means कितना होता है आपको टू पॉइंट फाइव एट के अप्रोक्स आएगा मीटर पर सेकेंड इसको, ठीक है। तो ये आप निकाल सकते हैं, ठीक है, ठीक है। तो देखिए अब एक्चुअली ये क्या क्या है, एक जगह ना फोर पॉइंट नाइन लिया, ठीक है, इस तरीके से, सॉरी नाइन पॉइंट एट लिया, ठीक है। तो हमने टेन लिया, ये नाइन पॉइंट एट लिया, इसलिए आपको यहाँ जो वैल्यू आएगा ना थोड़ा सा अलग आएगा, है ना, टू पॉइंट सिक्स के अप्रोक्स जो है ये आ रहा है, ठीक है। तो वही बराबर ही हुआ, ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हैं। ये तो आपको ए आ गया, तो आप टेंशन निकालना किसी एक में टी का वैल्यू पुट कर लीजिए, आपको टेंशन निकल जाएगा। तो हम फर्स्ट में पुट करते हैं, तो फर्स्ट से आपको होगा वन ट्वेंटी माइनस का T that equal to twelve A, तो वन ट्वेंटी माइनस टी के जगह हम टी रखेंगे और ट्वेल्व को इधर ले आते हैं, ट्वेल्व ए इक्वल टू हो गया टी, ठीक है। तो वन ट्वेंटी तो वन ट्वेंटी ही रहेगा, माइनस ट्वेल्व को हम ट्वेल्व रखते हैं, ए कितना होगा यहाँ पे टू पॉइंट फाइव एट, ठीक है, बराबर टी होगा, ठीक है, इस तरीके से। तो अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो twelve into two point five eight को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आता है मेरे पास थर्टी पॉइंट नाइन सिक्स, मतलब थर्टी वन के अप्रोक्स आता है, twelve one twenty minus thirty one equal to T, ठीक है। तो अगर इसको हम माइनस करते हैं यहाँ पे वन ट्वेंटी में से तो मेरे पास आएगा एट्टी नाइन के अप्रोक्स आता है, ठीक है। तो that is T equal to, मतलब एट्टी नाइन एग्जैक्ट तो नहीं आता, एट्टी नाइन समथिंग आता है, ठीक है। तो यहाँ पे वही एटी सिक्स के अप्रोक्स आ रहा है बुक में, तो इसमें एटी नाइन के न्यूटन आ रहा है, ठीक है यहाँ पे। तो हमें जो है, अ, ए के जगह, ये जी की जगह जो है नाइन पॉइंट एट यूज़ करना है, तो फिर कुछ अलग आंसर आएगा इसका थोड़ा सा, ठीक है। इस तरीके से आप कह सकते हैं। तो ये आंसर लगभग अप्रोक्स ही आएगा, ठीक है। तो ये मेथड सही है, मेथड जो हम बता रहे हैं आपको, ये मेथड ये यूज होगा, ठीक है, यहाँ पे। तो इस तरीके से आप इसको बनाना है, ठीक है। तो दो इक्वेशन बनाना, दोनों का एबिलिटी इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, अगर, अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो फिर से आप इसको देख लीजिए वीडियो को, ठीक है। तो आप एक बार पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। फिर चलते हम लोग ट्वेंटी के क्वेश्चन, नहीं सॉरी नाइनटीन में क्वेश्चन क्या रहेगा देखते हैं। ओके, तो नाइनटीन में क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, देखिए ten gram bullet is shot from ten K G gun, ठीक है। तो मास ऑफ बुलेट दे रखा है यहाँ पे टेन ग्राम, इसको हम के जी में बना लेते हैं, तो ये आ गया वन बाई हंड्रेड के जी, ठीक है। क्योंकि एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। एंड, uh, कितना से हंड्रेड के जी गन से, ठीक है, सॉरी टेन के जी गन से, तो मास ऑफ गन हो गया यहाँ पे टेन के जी, ठीक है। And the velocity is four hundred, तो वेलोसिटी ऑफ बुलेट जो यहाँ पे that is four hundred metre per second, ठीक है। तो what is the recoil velocity of gun, ठीक है। तो वेलोसिटी ऑफ गन नहीं पता हमको, ये फाइंड करना है। तो फिर से वही बात, हम फॉर्मूला यूज करेंगे क्या, M B mass of bullet into velocity of bullet equal to mass of gun into velocity of gun, ठीक है। तो ये आ जाएगा मेरे पास क्या, देखते हैं। तो मास ऑफ बुलेट कितना आएगा मेरे पास, मास ऑफ बुलेट आएगा that is one by hundred K G into velocity of bullet four hundred, ठीक है, equal to mass of gun. तो we don't know what is the mass of gun here, sorry mass of gun ten K G दे रखा है, ठीक है। तो that is ten into velocity of gun, ये फाइंड करना है।
ठीक है। तो इसको हम ये जो है मेरे पास क्लियर है, फोर हंड्रेड यहाँ पे है, ठीक है, ये टेन के जी है और ये टेन ग्राम, ठीक है, यहाँ तक सब क्लियर है, ओके। तो ये दो जो दो जो कैंसिल हो जाएगा, that is four equal to, अच्छा ये टेन नीचे आ जाएगा पी जी, तो therefore V G equal to आ गया velocity of gun equal to, मतलब recoil velocity of gun actually negative में होता है एक तरफ है ना, ये नेगेटिव में आ गया तो माइनस का zero point four metre per second, ठीक है। तो ये नेगेटिव क्यों आपको पता होगा कि एक अगर लेफ्ट जगह दूसरा राइट है, मतलब बुलेट आगे जगह तो गन पीछे जगह, इस तरीके से ना, तो एक का वेलोसिटी पॉजिटिव तो एक का नेगेटिव ही आएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो ये ध्यान रखना आपको। तो आगे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्वेंटी में क्या है क्वेश्चन। ओके, तो ट्वेंटी में क्वेश्चन दे रखा है, देखिए, A hunter has a machine gun that fire 50 gun और 50 gram bullet with a velocity of 75 meter per second, ठीक है। तो एक हंटर है जिसके पास जो है 50 ग्राम का बुलेट है, ठीक है, और इसको हम अगर केजी बना ले तो 50 अपन थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है, मास ऑफ बुलेट। एंड, uh, इसका जो वेलोसिटी है ना, velocity of bullet that is 75 metre per second, ठीक है। अब दूसरा बात क्या कह रखा है कि sixty K G tiger is springs at him with the velocity of ten metre per second. तो एक टाइगर है जो सिक्सटी के जी का है और टेन मीटर पर सेकेंड से आ रहा है हंटर की तरफ, ठीक है। तो पूछा गया कि how many bullets must the hunter fire per second into the tiger to और in order to stop him in his track. तो मतलब कह रहा कि ये कितना बुलेट पर सेकेंड फायर करे ना, जिस वजह से वो अपनी जगह पर रुक जाए, ठीक है। मतलब मोमेंटम का इसमें काम है, इक्वल करना है। तो मान लेते हैं let the number bullet भी एन है ना, इक्वल टू एन आ गया, ठीक है। तो देख लेते हैं दोनों का हमको मोमेंटम बराबर करना है, टाइगर का एंड बुलेट का, ठीक है। तो बुलेट आ गया fifty by one thousand into N आ गया, इसका वेलोसिटी दे रखा है सेवेंटी फाइव, ये मास हो गया बुलेट का, number of bullet N and seventy five speed हो गया, ठीक है। और टाइगर के बारे में बात करें तो टाइगर का मास सिक्सटी के जी है, ठीक है, और ये आ रहा है दस मीटर पर सेकेंड, ठीक है, ठीक है, सिक्सटी के जी का है टाइगर एंड आ रहा है दस मीटर पर सेकेंड से। तो ये हो गया आपको यहाँ से हमको एन चाहिए तो निकाल देते हैं, टू हंड्रेड आ गया यहाँ पे, ये करेगा twenty five, twenty five, five से फिफ्टीन, फोर, ठीक है। तो एन हमको फाइंड करना है, एन इक्वल टू आ गया, ये चला जाएगा ऊपर सिक्सटी, इसको काट दीजिए फाइव फोर जा, ठीक है, तो आपको सीधे आ गया फोर्टी इंटू फोर, that is one sixty, ठीक है। तो एक सेकेंड में 160 बुलेट अगर ये अगर, हम्म, फायर कर देता हंटर, तो मतलब कहना क्या हुआ, इसका जो टाइगर है उसी जगह रुक जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों का मोमेंटम जो टाइगर चल रहा है, ठीक है, और बुलेट आएगा, दोनों का मोमेंटम सेम हो जाएगा, इस वजह से दोनों में टकराएगा, दोनों का मोमेंटम बराबर और ये रुक जाएगा, ठीक है, टाइगर। तो चलते हम लोग 21 के क्वेश्चन देखिए क्या है 21 में। ओके, तो 21 में क्वेश्चन दे रखा, a shell of mass, uh, zero point one two K G and sorry zero point zero two K G fire by gun of hundred K G mass, ठीक है। If the muzzle speed of the shell is 80 metre per second, what is the recoil velocity of the gun, ठीक है। तो हम अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए shell of mass zero point two K G, तो मास ऑफ सेल आ गया आपको यहाँ पे zero point zero two K G, ठीक है। Fire by a gun of mass hundred K G, तो मास हो गया इसका हंड्रेड के जी। The muzzle speed of the shell is 80 metre per second, ठीक है। तो मजल का जो स्पीड यहाँ पे, ठीक है, ये मास ऑफ गन दे रखा है यहाँ पे 100, ठीक है। और इसका, अ, यहाँ पे जो है, हम्म, सेल है, मास ऑफ सेल ये, और मास ऑफ, अ, सेल का जो स्पीड दे रखा है, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ सेल जो है ये दे रखा है 80 metre per second. What is the recoil speed of gun, तो वेलोसिटी ऑफ गन हमको पूछा कि यहाँ पे ये फाइंड करना है, तो हम वही काम करेंगे, M one V one equal to M two V two लगा लेते हैं यहाँ पे, तो zero point zero two into eighty equal to hundred into velocity of gun, तो ये हमें फाइंड करना है, तो ये टेन हंड्रेड नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो zero point zero two into eighty by hundred, ये पॉइंट उड़ेगा तो ये भी हंड्रेड नीचे ही आएगा, ठीक है। तो ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, eighteen to sixteen by one thousand equal to V G, and V G equal to zero point zero one six metre per second, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका, तो ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। फिर चलते हैं हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर, अ, नेक्स्ट जो है। अच्छा देखिए, आपको चाहे तो नेगेटिव, इसका मतलब ये कहना चाह रहा है कि अगर ये गन बुलेट इधर जाएगा तो गन इधर जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो ये नेगेटिव मतलब ये होता है, चाहे तो आप यहाँ पे नेगेटिव यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये आंसर जो है नेगेटिव में आ जाएगा, ठीक है, ये वाला। फिर चलते हैं हम लोग नेक्स्ट ट्वेंटी टू क्वेश्चन में, देखिए क्या है ट्वेंटी टू में। ओके, तो ट्वेंटी टू में क्वेश्चन दे रखा है, a rocket with the lift of mass twenty thousand K G is blasted upward with the net acceleration of five metre per second square, calculate the initial thrust of blast. तो एक बात समझ लीजिए कि रॉकेट जब भी ऊपर की ओर ब्लास्ट होता है ना, यहाँ पे तो एक चीज़ होता है इसमें काम होता है, ठीक है। तो अभी तो अभी इसमें आपको पढ़ना नहीं है, इसमें डिटेल में आगे पढ़ना है। इसमें क्या होता है कि ऊपर जाते जाते इसमें इसका मास का वेरिएशन होता है, ठीक है। तो मास हर जगह अलग अलग जगह पर अलग अलग इसका होता है, ठीक है। तो इसका जो momentum, rate of change momentum, वो अलग तरीके से निकालते हैं। तो हमें इसको बारे में नहीं पढ़ना है डिटेल में, बस इतना जानना है कि देखिए अब ऊपर जो जा रही है फाइव मीटर पर सेकेंड से, इसका मतलब क्या हुआ कि नीचे का ये टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर जो है नाइन पॉइंट मतलब eight metre per second square acceleration इसको तोड़ के ऊपर गया होगा, ठीक है। मतलब नेट इसको जो है रॉकेट को ऑलरेडी जो है ऊपर जाने के लिए इसमें कितना लगाना पड़ा होगा, ठीक है, मतलब fourteen point eight metre per second square ऊपर की ओर लगाना पड़ा होगा, तब ये फाइव से ऊपर जा पाया होगा। क्यों? क्योंकि नाइन पॉइंट एट जो है ना ये नीचे कैंसिल हो गया होगा इसकी वजह से, ठीक है, इसके जी की वजह से। तो जी ये नीचे इतना कैंसिल कर देगा, इसलिए रॉकेट अगर ये fourteen point eight metre per second square से अगर ऊपर की ओर फोर्स लगेगा लगाएगा, ठीक है, मतलब ये ACCELERATION लगाएगा, तो 9.8 ये कैंसिल हो जाएगा जी की वजह से, बाकी ये 5 से नेट से जा पाएगा, ठीक है। तो ये मेन रीजन होता है, ठीक है। तो इसको आप और डिटेल में समझ सकते हैं कि ऐसे, ठीक है, नेट फोर्स कितना होगा रॉकेट पे, तो net force equal to M A, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, मान लीजिए रॉकेट का मास एम है, ठीक है, ये रॉकेट है, इसका मास एम है, तो नीचे इसमें लगेगा एम जी, ठीक है, ऊपर लगने वाला यहाँ पे फोर्स, जिस फोर्स से ऊपर जाएगा, ठीक है, तो नेट फोर्स इक्वल टू हो गया इसका एम ए, तो F minus M G equal to M A हो जाएगा इसका, ठीक है। तो ए क्या यहाँ पे फाइव दे रखा है यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। तो हमें फोर्स निकालना है, तो फोर्स इक्वल टू आपको आएगा एफ इक्वल टू ये एम उधर चला जाएगा एम जी प्लस का एम ए, तो ये हो जाएगा आपको। नाउ अगर हम बात करें यहाँ पे तो एफ इक्वल टू कितना हो जाएगा, एम कॉमन ले लेंगे यहाँ पे, तो ए प्लस जी आ जाएगा, ठीक है। तो एम कॉमन ए कितना आपको, दैट इज व्हाट ए हो गया आपको फाइव और जी हो गया नाइन पॉइंट एट, ठीक है। तो M into fourteen point eight, ठीक है, ये आपको मल्टीप्लाई करना है एम से, तो that is force of rocket, force created by rocket, rocket is two four जो मतलब twenty thousand into fourteen point eight, तो मतलब ये हो गया मल्टीप्लाई करना है टू से, टू पॉइंट उड़ाते हैं, एक टेन बजेगा, ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो कितना हो गया एट टू या सिक्सटीन, कैरी हो गया आपको वन एंड फोर्टीन टू एटीन और वन नाइनटीन, ठीक है, ट्वेंटी नाइन, तो ये हो गया आपको ट्वेंटी नाइन इंटू इस पर थ्री जीरो है ना। तो आप चाहे तो इसको पॉइंट में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो two point nine six into ten पे power one two three four five है ना न्यूटन, तो ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है, फोर्स इक्वल टू।
तो आई होप ये बात आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो है इसका जो क्वेश्चन था हम सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। आगे फिर हम एमसीक्यू सॉल्व करते हैं, देखिए।